ओम श्यान्ति हम सभी बाबा के योगी बच्चे ग्रस्त जीवन में रहते हुए संगटनों में रहते हुए कमल फूल समान न्यारे और प्यारे बनकर जीवन व्यतीत करते हैं संसार में तो सभी लोग रहते हैं हम ब्रह्मा वत्सपियदी उनकी तरह बंधनों में फसे हुए गरस्त में लिप्त कर्मों के बंधन में बहुत ज़्यादा लिप्त रहेंगे तो हमारे ज्यानी होने का फाइदा ही क्या होगा हम ज्यानी है हमें निमित भाव से जीवन में जीना है धन है ये सब प्रभुदेन है बाबा ने हमें दिया है इस परिवार को चलाने के लिए that's all धन में आसक्त हो जाना धन ही सब कुछ है धन धना धन धन मन मना भव की जगे यही हो जाए तो इस से हमारी अलोकी की स्थिती बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाती है हम ग्रस्त में रहते हैं दो चीजे और होती है परिवार के साथ रहना बच्चों के साथ रहना और काम काज करना कारिये तो सब को करना है चाहे कोई ग्रस्त में हो या समर्पित जीवन में होता हो कारिये रत तो सभी है पर कारिये करते उनसे न्यारे रहना हर कर्म को अपना वंधन बना देना कारिये भी ऐसे भावसे करना मानो हमने लेप्थ हो ये कमल समान न्यारी और प्यारी श्थिती है कारिये किया, और देह से न्यारे होगे, ऐसा अभ्यास के इस देह में आए, कारिये करने के लिए उतरित हुए, कारिये किया, फिर वापिस परमधाम चले गए, ये है सर्व स्रेष्ठ कमल समान इस्थिटी, ऐसे ही सब के साथ रहते हैं, अब सब के साथ जब मनुस रहता है, त जन को उसने जनम दिया है उनसे blood connection होने के कारण उसका मोह बना ही रहता है लेकिन blood connection तो सबके ही हैं लेकिन आत्मिक connection बनाना ये अलोकिकता है ये कमल समान न्यारी स्थिती है तो आईए हम सभी ये आदर्स प्रस्तुत करें कि संसार में रहते हुए भी हम मानों संसार में नहीं रहते हैं संसार में रहते हुए भी हम अपने धाम में रहते हैं जैसे कोई व्यक्ती अपने घर से काम धंदा करने के लिए 15 दिन के लिए किसी दूसरे सहर में गया हो बिजनस परवज से उसको कैसी इस मरती है घर मेरा वहां है यहां मैं आया हूं कैसे वो वहां से detach रहेगा इसी तरह हमें भी ये प्रेक्टिस करनी है घर मेरा भ्रमलोक है और इस धरा पर मैं पार वजाने के लिए आत्मा अवतरित होकर आई हूँ तो इस अभ्यास से हमारे नैन भी कमल समान बन जाएंगे इसलिए देवताओं के अंग-अंग के साथ कमल सब्द जोड़ा जाता है कमल नैन, कमल मुख, कमल चरण, हस्त कमल तो हम अपने नैनों को कमल बनाएं, नैनों को कमल बनाने कार्थ है, अब इस देहे को न देखकर, देहे को देखते हुए भी इसमें चमकते हुई आत्मा को ही देखें मुख से सब्द बोलें लेकिन वही बोलें जो अमरत तुल्य हों कानों से सुनें अच्छी बाते ही सुनें कर्म करते निरलेप रहें करमेंद्रियां इस अंसार के विभिन रसों में रहें लेकिन किसी भी रस में वो लिप्त नहों ये है कमल समान न्यारी और प्यारी स्थिती तो आज सारा दिन हम ये दो अभ्यास करेंगे जिसे भी देखेंगे वो सब आत्माएं हैं सभी परमधाम से आई हैं और हमें सब को ही परमधाम ले जाना है ये 84 जन्मों का खेल पूरा हुआ अब ये देहे और देहे का सब कुछ धन्जम, पत्ती, मकान, दुकान, ज्वैलरी सब कुछ यहीं छोड़ कर हम सब को वापिस चलना है और मैं आत्मा भी देह सिन्यारी हूं मुझे भी सब कुछ छोड़ कर वापिस जाना है तो इस तरहे जाने की स्मर्ती रखेंगे और जाने की स्मर्ती के द्वारा इस संसार को खेल की नियाई देखेंगे और देखें ऐसा करने से कितना सुन्दर आनंद जीवन में आता है और जीवन में जीवन में आता है